हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक की, और ये जो टॉपिक है हमारा वो है जनक रेखाएँ यानी कि जनरेटिंग लाइंस। देखो जनक रेखाएँ क्या होती है, जनरेटिंग लाइंस क्या होती है, इनको हम कैसे एक्सप्लेन करते हैं वो आपको सुनना है। हमारे पास कोई सरफेस होता है यानी कि क्या होता है, पृष्ठ होता है, ठीक है। ये जो सरफेस होता है ना, पृष्ठ होता है ना, इसको हम चर रेखाओं के द्वारा by variable lines, by variable lines represent करते हैं, व्यक्त करते हैं। सरफेस है, पृष्ठ है, उस सरफेस या पृष्ठ को हम चर रेखाओं के द्वारा बाय वेरिएबल लाइंस रिप्रेजेंट करते हैं, व्यक्त करते हैं। इन्हें ही हम क्या बोलते हैं, जनरेटिंग लाइंस बोलते हैं, जनक रेखाएँ बोलते हैं। जैसे अगर आप सिलेंडर की शेप देखो, बेलन की शेप देखो, तो बेलन या सिलेंडर में भी हम क्या बोल सकते हैं, ये जो पृष्ठ है ना वो किससे मिलकर बना है, वेरिएबल लाइन से, चर रेखाओं से, ठीक है ये वाली बात। और ये हमारे पास सरफेस हो गया, पृष्ठ हो गया बेलन या सिलेंडर का। तो ये जो लाइंस होती है ना, ये जो रेखाएँ होती है, इन्हें हम बोलते हैं जनक रेखाएँ यानी कि जनरेटिंग लाइंस बोलते हैं। अब हम यहाँ पर जनक रेखाओं के लिए, जनरेटिंग लाइंस के लिए बहुत सारी कंडीशंस पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है आज का जनरेटिंग लाइंस में, जनक रेखाओं में, वो है क्या, एक पृष्ठीय, एक पृष्ठीय अति परवलयज की, अति परवलयज की जनक रेखाएँ ज्ञात करना, जनक रेखाएँ ज्ञात करना। जनक रेखाएँ जनरेटिंग लाइंस क्या होती हैं, वेरिएबल लाइंस होती हैं, चर रेखाएँ होती हैं। To find generating, to find generating lines of hyperboloid of one sheet. अब आप कहोगे सर ये जो एक पृष्ठीय अतिपरवलयज होता है, हाइपरबोलाइड ऑफ वन सीट होता है, ये क्या होता है? मैंने बताया था ये शेप होती है, आकृति होती है एक, और इसको हम पहले वाली यूनिट में डिस्कस कर चुके हैं पूरा। उसमें हमने एक पृष्ठीय अतिपरवलयज भी ही पढ़ा था, यानी कि हाइपरबोलाइड ऑफ वन सीट ही हमने डिस्कस किया था।
इसके लिए हम जनरेटिंग लाइंस देखेंगे, जनक रेखाएँ देखेंगे। सबसे पहले बात आती है कि भाई इसकी इक्वेशन क्या होती है, समीकरण क्या होती है। तो जो हाइपरबोलाइड ऑफ वन सीट है, एक पृष्ठीय अतिपरवलज है, इसका इक्वेशन होता है x square upon a square plus y square upon b square minus z square upon c square equals to one होता है। क्या इक्वेशन होता है, क्या समीकरण होता है? X square upon a square plus y square upon b square minus z square upon c square equals to one. अब हम इसमें क्या करते हैं, ये जो y वाली टर्म होती है ना, इसको इक्वल के बाद ले जाते हैं, जो प्लस वाली होती है। x को तो इधर ही रखते हैं, देखो x square upon a square बनेगा minus z square upon c square बन जाएगा, और वन माइनस ये जो हमारे पास y वाली टर्म है इसको हम यहाँ ले जाएं तो one minus y square upon क्या बन जाएगा, बी स्क्वायर बन जाएगा। अब ये फॉर्मूला बन रहा है हमारा a square minus b square, जिसे हम लिखते हैं ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो ये भी a square minus b square बन रहा है और वन का स्क्वायर वन होता है, ये भी a square minus b square बन रहा है। तो ए प्लस बी की टर्म में लिखें तो ये बनेगा x upon a plus z upon c, ऐसे ही x upon a minus z upon c बन जाएगा। और अगर हम इसका लिखेंगे तो एक बार प्लस एक बार minus, one plus y upon b और one minus y upon b बन जाएगा। बताओ सिंपल है यहाँ तक बनाना? बिल्कुल बनाना है। अब हम बात करेंगे इतना करने के बाद जनक रेखाओं की। जनक रेखाएं, जनरेटिंग लाइंस। यहां ध्यान देना, जो एक पृष्ठीय अतिपरवलज होता है, हाइपरबोलाइड ऑफ वन सीट होता है, इसमें जो जनरेटिंग लाइंस होती है, जनक रेखाएं होती है, उनको हम टू टाइप से डिस्कस करते हैं, दो प्रकार से हम उसके बारे में पढ़ते हैं। एक तो होता है हमारा लैम्बडा निकाय। क्या होता है? लैम्बडा निकाय होता है, लैम्बडा सिस्टम होता है। क्लियर है ये वाली बात? बिल्कुल क्लियर है सर। अगर आपसे पूछ लिया जाए लैम्बडा निकाय या लैम्बडा सिस्टम जो है, इसके लिए जनक रेखा या जनरेटिंग लाइंस क्या होती है, देखो कैसे बनाते हैं। सबसे पहले ये पॉजिटिव वाला उठाओ यहां से, x upon a plus z upon c equal कर दो इसको। इसके बाद आपको क्या करना है, एक कांस्टेंट लगाना होता है जो कि लैम्बडा है, ठीक है। और यहां से भी प्लस उठा लो तो ये बनेगा वन प्लस वाई अपॉन कितना, बी बन जाएगा।
बना लोगे या नहीं बना लोगे? X upon A plus Z upon C equals to lambda into one plus Y upon B, ये भी प्लस वाला और ये भी प्लस वाला, बस किससे कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर दिया लैम्बडा से। ऐसे ही ये माइनस वाला टर्म ले लो, X A X upon A minus Z upon C equals to, यहाँ अब लैम्बडा की जगह वन अपॉन लैम्बडा को यूज करते हैं और ये माइनस वाला लिख दो वन माइनस वाई अपॉन ए। ये क्या है हमारे पास, जनरेटिंग लाइन है, जनक रेखाएं हैं ये। और ये कौन सा सिस्टम होता है हमारा, कौन सा निकाय होता है, लैम्बडा सिस्टम होता है, लैम्बडा निकाय होता है। आई बात समझ में? कौन सा सिस्टम होता है, कौन सा निकाय होता है, लैम्बडा सिस्टम होता है, लैम्बडा निकाय होता है। दूसरा, हम जनक रेखाएं ज्ञात करते हैं, फाइंड आउट करते हैं जनक रेखाएं, यानी कि जनरेटिंग लाइंस, और वो हमारे पास होता है म्यू सिस्टम बोलते हैं उसे हम। देखो बहुत इजी तरीके से बताएंगे, एक बार में ही पकड़ जाओगे, है ना। एग्जाम भी पास है अब तो <laughs> तो जल्दी जल्दी एक बार में पकड़ जाए तो ज्यादा बढ़िया है भाई। दूसरा कौन सा सिस्टम होता है हमारे पास, म्यू सिस्टम होता है, म्यू निकाय होता है। यहां तक आप बना लोगे, यहीं से आपको करना क्या है, सबसे पहले हम यहां माइनस वाला टर्म ले लेते हैं। म्यू सिस्टम की जनरेटिंग लाइन या जनक रेखा बनाने के लिए माइनस वाला ले लो, x upon A minus Z upon C, equal के बाद कांस्टेंट लगाएंगे म्यू। अब जब यहां माइनस वाला लिया है ना, तो यहां आप प्लस वाला लेना, तो ये होगा one plus Y upon B हो जाएगा। देखो कितना इजी तरीके से बताया। ऐसे ही सेकंड इक्वेशन, इसमें प्लस वाला लेना आप, x upon A plus Z upon C equals to, अब म्यू की जगह आएगा वन अपॉन म्यू, और ध्यान देना यहां आएगा पहले प्लस है तो यहां माइनस वाला ले लो, one minus Y upon B. ये हमारे पास जनरेटिंग लाइंस है, जनक रेखा है म्यू सिस्टम की, म्यू निकाय की। तो इस तरीके से हम जनरेटिंग लाइंस या जनक रेखा के इक्वेशन इजीली बना सकते हैं और उनको इजीली याद रख सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे इनकी प्रॉपर्टीज के बारे में, गुणधर्म के बारे में।